हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Abhishek poultry YouTube Chaannel. दोस्तों, आपने इस वीडियो के थंबनेल पे क्लिक करके ये वीडियो देखना चाहा, इसका सीधा सा मतलब है कि आप poultry farming करना चाहते हो। poultry farming में जो भी कैटेगरीज होती है, broiler poultry farming, desi poultry farming, layer poultry farming, या फिर वो अंडों का या फिर हैचरी का बिजनेस हो, इनमें से आप कंफ्यूज हो या फिर इनमें से कोई बिजनेस की आपको प्रॉपरली जानकारी चाहिए, इसलिए आप ये वीडियो देखना चाहते हो, तो आप बिल्कुल सही जगह पर पहुंचे हो। आज के इस वीडियो में आपको ईच एंड एवरी टॉपिक समझाकर बताऊंगा। broiler poultry farming, desi poultry farming, layer poultry farming, उसमें फिर सफ़ेद अंडा भी आ जाएगा और देसी मुर्गियों का ब्राउन अंडा भी आ जाएगा। साथ ही साथ हैचरी के बिजनेस में भी किस हिसाब से करना है आपको वो भी समझाकर बताऊंगा। देखिए, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि चार पाँच मिनट का वीडियो होगा और चार पाँच वीडियो मिनट में ये सारी बातें मेरी कवर हो जाएंगी, तो ऐसा नहीं होने वाला है। इसमें कम से कम पंद्रह से लेकर बीस मिनट भी लग सकते हैं। अगर आपके मन में जो भी डाउट है, अगर आपको poultry farming करना है और अगर आपको प्रॉपरली जानकारी अगर चाहिए होगी तो आपको पंद्रह से लेकर बीस मिनट इन्वेस्ट करने होंगे। अदरवाइज आप अभी इस वीडियो को स्टॉप कर सकते हो और दूसरा कोई वीडियो देख सकते हो। अगर आप पंद्रह से लेकर बीस मिनट मेरा साथ देते हो तो मैं आपको प्रॉपरली गाइड करूंगा कि आप जिस भी पायदान पे खड़े हो, जिस भी स्टेज पे खड़े हो, उस स्टेज से poultry farming की कौन सी कैटेगरी आपको करना है सबसे बेस्ट रहेगा। ठीक है, तो वीडियो के आगे ले जाने के पहले एक छोटा सा पोल्ट्री पीडीएफ ई बुक और हार्ड बुक का इंट्रो हम देख लेते हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। दोस्तों, जो भी भाई नया पोल्ट्री बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, स्टार्टिंग में उनके मन में पोल्ट्री के रिलेटेड काफी सारे सवाल होते हैं। इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैंने अपने पास साल के पोल्ट्री एक्सपीरियंस से पोल्ट्री बुक लिखा है, जो आपको पीडीएफ फॉर्मेट और हार्ड बुक फॉर्मेट में मिल जाएगा। दोनों में भी सेम पोल्ट्री की इंफॉर्मेशन इंक्लूड की गई है। पीडीएफ ई बुक की अगर मैं बात करूँ तो वो मात्र आपको पचास रुपये में मिल जाएगा। जैसे आप पेमेंट करते हो तुरंत आपके व्हाट्सएप नंबर पे पीडीएफ ई बुक सेंड की जाएगी, जो बड़ी आसानी से आप अपने मोबाइल पे ही पढ़ सकते हो। हार्ड कॉपी की अगर मैं बात करूँ तो वो आपको मात्र दो सौ रुपये में मिल जाएगी। इसके लिए all over India delivery charges पचास रुपये लगेंगे। आपकी काफी ज्यादा डिमांड के कारण हमने पोल्ट्री हार्ड बुक की कैश ऑन डिलीवरी भी शुरू कर दी है। स्क्रीन पे आप जो नंबर देख रहे हो nine one seven two six double one four two three, इसी नंबर पे आप गूगल पे या फिर फोन पे या फिर पेटीएम से पेमेंट कर सकते हो। बैंक अकाउंट की डिटेल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों, इस पोल्ट्री बुक में मैंने broiler poultry farming, desi poultry farming, layer poultry farming की पूरी जानकारी आपको देने की कोशिश की है। इस बुक में मैंने disease plus medicine plus biosecurity plus vaccine management, feed plus water management, space plus brooding plus temperature management, summer plus winter plus monsoon season management, broiler plus desi plus layer poultry shed cost, desi मुर्गियों की ब्रीड, अंडे देने वाली मुर्गियों का मैनेजमेंट, ब्रॉयलर मैनेजमेंट, इसके अलावा और भी बहुत सारी बातों को कवर किया है। मैं गारंटी लेता हूं अगर एक बार इस बुक को आप पढ़ लेते हो तो आपके broiler plus desi plus layer मुर्गी के रिलेटेड नाइन्टी परसेंट सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे। अगर आपको भी ये पोल्ट्री पीडीएफ ई बुक या पोल्ट्री हार्ड बुक चाहिए तो बुक की प्राइस गूगल पे, फोन पे या फिर पेटीएम पे पेमेंट करके उसकी पेमेंट की स्क्रीनशॉट आपको nine one seven two six double one four two three इस व्हाट्सएप नंबर पे सेंड करना है। कृपया पोल्ट्री बुक के अलावा किसी अन्य कारण के लिए व्हाट्सएप पे मैसेज ना करें। साथ ही साथ ये मेरा पर्सनल नंबर होने के कारण इस नंबर पर डायरेक्ट कॉल अलाउड नहीं है।
देखिए, सबसे पहले मैं आपको broiler poultry farming समझाकर बताऊंगा, उसके बाद मैं desi poultry farming, उसके बाद लेयर poultry farming और सबसे आखिर में मैं आपको हैचरी बिजनेस समझाकर बताऊंगा। इन सभी की जानकारी जब आपको पता चल जाएगी तो खुद आप डिसीजन ले सकते हो कि आपको कौन सा बिजनेस करना चाहिए poultry farming के तौर पर, ठीक है ना। तो चलो शुरुआत करते हैं broiler poultry farming से। देखिए, broiler poultry farming करते समय सबसे दो ज़्यादा कंफ्यूजन लोगों के मन में होता है कि मुझे प्राइवेट poultry farming करना चाहिए या फिर कॉन्ट्रैक्ट poultry farming करना चाहिए। देखिए, दोनों भी बिजनेस करने के अपने अपने कुछ क्राइटेरिया होते हैं, ठीक है। अगर मान के चलिए शेड का कंस्ट्रक्शन कराने के बाद अगर आपकी कैपेसिटी डेढ़ हज़ार दो हज़ार क्वांटिटी तक के है तो ऐसे में आपको प्राइवेट poultry farming करना है। और दूसरी बात, अगर एट ए टाइम आप सात हज़ार, पाँच हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार कैपेसिटी का EC shed, general shed construction करवा सकते हो तो ऐसे में आपको आंख बंद करके कॉन्ट्रैक्ट poultry farming करना है। पहली बात, broiler poultry farming करने के हमें क्या फायदे होते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि broiler poultry farming meat purpose के लिए जो हम करते हैं तो इसमें जो रिटर्न होता है वो हमें 40 दिन के भीतर ही देखने को मिल जाता है, ठीक है ना। poultry farming में ज़्यादातर ऐसे मतलब जैसे कि अगर आप desi poultry farming का सोचो या फिर लेयर poultry farming के बारे में सोचो तो ये जो आउटपुट होता है इन बिजनेस में काफ़ी लंबे समय के बाद में मिलता है। तो ये सबसे बड़ा एडवांटेजेस होता है कि broiler poultry farming करने का जो आउटपुट आपको होता है, जो भी प्रॉफिट आपको होता है वो 40 दिनों के भीतर ही आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन इसमें एक कुछ डिसएडवांटेजेस भी है। डिसएडवांटेज इसमें ये है कि इसका जो भी सेलिंग रेट होता है वो काफी ज्यादा फ्लक्चुएट होते रहता है। जी हाँ दोस्तों, हो सकता है कोई बैच को, कोई लाट को आपका जो भी प्रोडक्शन कॉस्ट रहेगा पर वन केजी, उससे आपको 15 से लेकर 20 रुपए पर वन केजी का रेट ज्यादा का मिल जाए। लेकिन बहुत सारे लॉट में ऐसा भी होता है कि जो भी आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट रहेगी उतना ही आपको सेलिंग रेट मिलता है। कभी कभार तो हमारे प्रोडक्शन कॉस्ट से भी 4 रुपए से लेकर 5 रुपए तक के डाउन में रेट खुलता है। तो ऐसे में पोल्ट्री फार्मर को काफी ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। अगर मैं आज से लेकर 3 से लेकर 4 साल पहले की बात बोलूं तो नंबर 1 कैटेगरी में poultry farming के तौर पर broiler poultry farming करना सबसे ज्यादा फायदेमंद रहता था पोल्ट्री फार्मर को। लेकिन आज की सिचुएशन वैसी नहीं रही है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट poultry farming करने की वजह से बड़ी बड़ी कंपनियां इस broiler poultry farming के क्षेत्र में उतर चुकी है। क्योंकि इसी कारण उनके जो बड़े बड़े ईसी फार्म या फिर बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट फार्म होते हैं तो वहां पर कि उनकी प्रोडक्शन कॉस्ट काफी ज्यादा कम होती है और ऐसे में वो उनके प्रोडक्शन कॉस्ट के मुकाबले 2 से लेकर 3 रुपए प्लस में रेट ओपन करते हैं। क्योंकि हमारा पोल्ट्री फार्म छोटा होता है, हमारी क्वांटिटी छोटी होती है, तो ऐसे में कॉन्ट्रैक्ट poultry farming के तुलना में या फिर कंपनी के poultry farming के तुलना में बॉयलर के हमारी प्रोडक्शन कॉस्ट ज़्यादा ही होती है। इसीलिए आज के दिनों में प्रेजेंट मूवमेंट में broiler poultry farming से प्रॉफिट साल भर तक के कमाना काफी ज्यादा मुश्किल हो चुका है। ऐसा नहीं कह रहा हूं कि आप प्रॉफिट नहीं कमा सकते हो, As compare to desi poultry farming से broiler poultry farming में प्रॉफिट कमाना थोड़ा सा टफ हो चुका है। तो यहाँ तक कि आपकी बात क्लियर हो गई। अगर आपकी कैपेसिटी डेढ़ हज़ार से लेकर दो हज़ार तक की है तो ऐसे में आपको प्राइवेट poultry farming करना है। और साथ ही साथ अगर आप पाँच हज़ार, छह हज़ार कैपेसिटी का पोल्ट्री शेड का कंस्ट्रक्शन करवा करवा सकते हो तो ऐसे में आपको कॉन्ट्रैक्ट broiler poultry farming करना है। ठीक है, अभी बात कर लेते हैं desi poultry farming की। ठीक है, desi poultry farming में दो तीन चीजें आपको बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होती है, ध्यान देनी होती है उसकी शुरुआत करने के पहले। ठीक है ना, तो desi poultry farming में देखो दोस्तों, ऐसा कोई भी स्पेसिफिक क्राइटेरिया नहीं है कि अगर आप लार्ज क्वांटिटी से शुरुआत करना चाहते हो तो ही आपको desi poultry farming करना है। इसमें आप स्मॉल क्वांटिटी से भी शुरुआत करके अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो एज कंपेयर टू ब्रॉयलर। जी हाँ दोस्तों, ब्रॉयलर के मुकाबले अगर आप स्मॉल क्वांटिटी से भी desi की poultry farming शुरुआत करते हो, चाहे फिर वो मीट पर्पज के लिए हो, चाहे फिर वो अंडा उत्पादन के लिए हो, आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। क्योंकि जो ब्रॉयलर का जो सेलिंग रेट होता है वो कंपनियों के हाथों में होता है और अपने प्रॉफिट मार्जिन के हिसाब से ही वो सेलिंग रेट खोलते हैं, जिस कारण प्रॉफिट का जो भी रेशियो होता है वो एक पोल्ट्री फार्मर के हाथों में नहीं होता। लेकिन ये बात desi poultry farming में लागू नहीं होती। desi poultry farming में जैसे आपका वन केजी का मुर्गा बन जाता है, चाहे फिर वो आपका डबल एफ जी का हो, कड़कनाथ का हो या फिर dp cross का हो, इसको बेचने का जो भी रेट होता है वो 90% केसेस में पोल्ट्री फार्मर के हाथों में होता है। मान के चलिए जिस भी एरिया में आप poultry farming कर रहे हो, 20 किलोमीटर का आपका दायरा है, तो वहां पर अगर 9 से लेकर 10 पोल्ट्री फार्मर desi की poultry farming करते हैं और आपको पता चल गया है कि आज के मौसम में जब पर आपका प्रोडक्शन बन चुका है, आपकी मुर्गी 1 किलो की बन चुकी है, ऐसे में आपके एरिया में बाकी पोल्ट्री फार्म पर 1 केजी का माल रेडी नहीं है बेचने के लिए, तो ऐसे में आप डीलर को, होलसेलर को या फिर रिटेलर को जो भी मुर्गी आपसे लेता है उनसे रेगुलर रेट से 20 रुपए से लेकर 30 रुपए की डिमांड ज़्यादा कर सकते हो और आपको ज़्यादा का रेट वो दे भी देंगे। ठीक है, लेकिन ये बात broiler poultry farm में लागू नहीं होती। जो भी रेट खुला हुआ होता है वही रेट में आपको माल बेचना पड़ता है। ठीक है, ज़्यादा दिन तक क्या आप broiler poultry farming में आपकी जो भी मुर्गियां होती है उनको स्टॉक करके भी नहीं रख सकते। ऐसा अगर आप करना चाहते हो तो आपका एफ सी आर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा और इनडायरेक्टली आपका नुकसान होगा। लेकिन desi poultry farming अगर आप चाहो तो 1.5 किलो का साइज होने तक के या फिर 2 किलो का साइज होने तक के भी आपके पोल्ट्री फार्म पर रख सकते हो। धीरे धीरे उनको ज़्यादा दामों में सेल करके ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हो। तो ये सबसे ज़्यादा एडवांटेज वाली बात होती है desi poultry farming की। अगर बस इसके खामी की बात अगर बोलूँ तो बॉयलर का मार्केट होता है, जो सेलिंग का मार्केट होता है वो बहुत ज़्यादा है, कंपेरेटिवली desi का जो भी मार्केट होता है सेलिंग का वो थोड़ा सा कम है। लेकिन सेलिंग का मार्केट कम होने के बावजूद भी जहां तक मैंने देखा है, broiler poultry farming करने वाले लोगों के मुकाबले desi poultry farming करने वाले लोग आज के समय में ज़्यादा है। क्योंकि तो broiler poultry farming में जो भी प्रॉफिट का रेशियो है वो बहुत ही कम हो गया है। इसी कारण जो लोग पहले broiler poultry farming करते थे आज वही लोग कन्वर्ट होकर desi poultry farming करना उन्होंने शुरुआत कर दिया है। ठीक है, यहाँ तक के बात क्लियर हो गई, broiler poultry farming कवर हो गया, desi poultry farming कवर हो गया। अभी मैं बात करता हूँ लेयर poultry farming के बारे में। लेयर poultry farming दो तरीके से आपको करना है। पहली बात तो होती है सफेद अंडे की फार्मिंग और दूसरी होती है ब्राउन अंडों की फार्मिंग। ब्राउन अंडे के मीन सेंस देसी मुर्गी की जो भी कैटेगरीज होती है, rir हो गया, black australorp हो गया, ग्रामप्रिया हो गया, बीबी थ्री एटी हो गया, तो इन जो नस्ल होती है desi कैटेगरी में जो बिलोंग करती है इनकी फार्मिंग हो गया। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अंडों के फार्मिंग में या फिर लेयर फार्मिंग में सबसे ज्यादा अगर किसी चीज के अगर, अगर अंडे बिकते हैं तो वो है सफेद अंडे। ठीक है, और सफेद अंडे हम ज्यादातर 90% केसेस में वेंकिज का जो भी बीबी थ्री हंड्रेड नाम से जो भी मुर्गी आती है उनका सफेद अंडों का प्रोडक्शन या फिर उन्होंने पूरा का पूरा 90% अंडों का जो भी एक एरिया होता है उन्होंने कवर करके रखा है। ठीक है, तो ऐसे में अगर आपको सफेद अंडों का बिजनेस करना है तो आप छोटे क्वांटिटी से ये बिजनेस चालू नहीं कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप छोटे क्वांटिटी से बिजनेस चालू नहीं कर सकते हो। इनकेस अगर आप छोटे क्वांटिटी से बिजनेस चालू करते भी हो तो ऐसे में आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि मार्केट में उसका उतना रेट आपको मिलेगा ही नहीं। मान के चले मार्केट में अगर आपका होलसेल रेट खुला है साढ़े तीन रुपये के आसपास में, ठीक है, तो ऐसे में आपके एक अंडे की प्रोडक्शन कॉस्ट ही साढ़े तीन रुपए के आसपास में रहेगी, जबकि आप अगर एक हज़ार के क्वांटिटी या फिर दो हज़ार के क्वांटिटी के नीचे में काम करते हो तो। तो अगर आपको सफेद अंडों के इसमें काम करना है, आपको बीबी थ्री एटी की मुर्गियां, सॉरी बीबी थ्री हंड्रेड की मुर्गियां अगर आपको पालनी है तो ऐसे में आपको मिनिमम पांच हजार क्वांटिटी से शुरुआत करनी पड़ती है। लेकिन साथ ही साथ पांच हजार क्वांटिटी से जब आपको शुरुआत करनी होती है तो ऐसे में इसकी जो भी लागत होती है, इसमें की जो भी इन्वेस्टमेंट होती है वो broiler poultry farming और desi poultry farming के मुकाबले पांच से लेकर दस गुना तक के ज्यादा होती है। जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको केजेस का अलग से खर्चा आएगा प्रति मुर्गी, साथ ही साथ शेड कंस्ट्रक्शन का अलग से खर्चा आएगा, साथ ही साथ जो साल भर तक की ये मुर्गी बनेगी उसका अलग से खर्चा आएगा, साथ ही साथ छह महीने तक के जो भी आपकी मुर्गी आप पालते हो जब तक कि वो अंडों पे नहीं आती तब तक के आपको सिर्फ और सिर्फ आपको इन्वेस्टमेंट ही करनी है। इसीलिए अगर आपको सफेद अंडों का बिजनेस करना है तो ऐसे में आपके पास काफी ज्यादा काफी मोटी इन्वेस्टमेंट होना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। ये चार पांच लाखों में करने वाला बिजनेस बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, इसके प्लस पॉइंट की अगर बात बोलूं तो एक बार अगर इसका आप बिजनेस कर लेते हो और अगर आपने एक बार इसको मार्केट में अपने पैर जमा लिए तो ये काफी अच्छा लॉन्ग टाइम वाला बिजनेस होता है। ठीक है ना, क्योंकि तो एक बार आपने आपकी मुर्गी ने अंडा देना चालू कर दिया तो वही साइकिल आपका साल भर तक के चलता है। सिर्फ आपको अंडों का प्रोडक्शन ही लेना होता है उनको फीड दे के। तो ऐसे में आपको ज्यादा वर्किंग जोन की जरूरत नहीं गिरती और इन्वेस्टमेंट के मुकाबले आपको ज्यादा प्रॉफिट मिल जाता है, क्योंकि सफेद अंडों का मार्केट बहुत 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 ही ज्यादा होता है। अभी मैं बात कर लेता हूं देसी मुर्गियों की, मतलब कि ब्राउन अंडे जो मुर्गियां देती है, rir हो गया, ग्रामप्रिया हो गया, बीबी थ्री एटी हो गया, black australorp हो गया, इनका कैसे करना है? अगर आप बीवी थ्री हंड्रेड मानने की सफ़ेद जो अंडा मुर्गी देती है उनसे शुरुआत नहीं कर सकते, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं लगा सकते, तो आपके लिए desi लेयर मुर्गियां सबसे बेस्ट है। जी हाँ दोस्तों, चाहे तो फिर आप सौ मुर्गियों से शुरुआत करो, चाहे तो फिर आप पाँच सौ मुर्गियों से शुरुआत करो, चाहे तो फिर आप एक हज़ार मुर्गियों से शुरुआत करो, इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। सफ़ेद अंडों से इनका जो भी मार्केट होता है वो थोड़ा सा कम है, लेकिन इसका जो मैनेजमेंट होता है वो बीबी थ्री हंड्रेड वाली मुर्गी से बहुत ज़्यादा कम होता है। साथ ही साथ इसमें अगर आप थोड़ा सा मार्केटिंग की तरफ ध्यान देते हो तो प्रॉफिट मार्जिन भी बीबी थ्री हंड्रेड वाले जो भी सफ़ेद अंडा होता है उससे कई गुना तक के ज़्यादा होता है। साथ ही साथ desi मुर्गियों के तौर पर जो भी लेयर मुर्गी आप पालते हो, आर I R हो गया, बीबी थ्री एटी हो गया, ग्रामप्रिया हो गया, black australorp हो गया, इन सभी नस्ल की मुर्गियों को आप फ्री रेंज सिस्टम में भी पाल सकते हो। चूंकि फ्री रेंज सिस्टम में पालने की वजह से आपकी जो भी फीड कॉस्ट होती है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है। अगर आपको प्रॉपरली फीड मैनेजमेंट का नॉलेज है और लो कॉस्ट मटेरियल खिलाने की वजह से या फिर फ्री रेंज सिस्टम में मुर्गों को पालने की वजह से अगर आप अपने अंडों की प्रोडक्शन कॉस्ट कम करा सकते हो तो मैं गारंटेड बोलता हूं कि बीवी थ्री हंड्रेड मुर्गियों से, सफ़ेद अंडों के बिजनेस से, पाँच सौ मुर्गियों से या फिर हज़ार मुर्गियों से इन desi नस्ल की मुर्गियों का अंडों के तौर पर बिजनेस करना काफ़ी ज़्यादा एक पोल्ट्री फार्मर को फायदेमंद रहेगा। लेकिन इसमें दो ही क्राइटेरिया बेसिक तौर पर आपको ध्यान में रखनी है। पहली बात, इनको फ्री रेंज सिस्टम में पालना आपको बहुत ज़्यादा जरूरी होगा। दूसरी बात, आपको फीड मैनेजमेंट की तरफ ध्यान देना होगा और इनके लिए लो कॉस्ट फीड मटेरियल की अवेलेबिलिटी करा के देना उनको बहुत ज़्यादा जरूरी होगा। तभी जाकर आपकी जो भी एक अंडे की प्रोडक्शन कॉस्ट होगी वो तीन रुपये से लेकर साढ़े तीन रुपये किलो के भीतर में आएगी। और इसी अंडे को अगर आप होलसेल रेट में अगर बेचना चाहते हो तो छह रुपये से लेकर आठ रुपये के बीच में आपको होलसेल रेट मार्केट में मिल जाएगा। चाहे तो आप सौ दो सौ अंडे अपने लोकल एरिया में desi मुर्गी के करके बारह से बारह रुपये से लेकर पंद्रह रुपये तक भी बेच सकते हो, लेकिन ये बहुत ही कम क्वांटिटी में जाएंगे। होलसेल में आपको छह रुपये से लेकर आठ रुपये बड़ी आसानी से इसका रेट मिल जाएगा। ठीक है, और एक बात आपको ध्यान में देना है, मैं इसलिए इस बात पर जोर दे रहा हूं कि आपको लो कॉस्ट मटेरियल का फीड इन desi नस्ल की मुर्गियों को देना चाहिए, लेयर मुर्गियों को, या फिर इनको फ्री रेंज सिस्टम में पालना चाहिए। क्योंकि अगर हम इन्हीं इन्हीं मुर्गियों को, मतलब कि जो भी आर I R हो गया, ग्रामप्रिया हो गया, बीबी थ्री एटी हो गया, black australorp हो गया, ये मुर्गियां बीबी थ्री हंड्रेड से काफ़ी ज़्यादा हैवी वेटेड होती है। हैवी वेटेड होने के साथ साथ इसका सीधा सा मतलब है कि ये फीड कंजप्शन भी इनका ज़्यादा होता है, इनके बॉडी को फीड की रिक्वायरमेंट भी उससे ज़्यादा होती है। इसीलिए फ्री रेंज सिस्टम करना इन मुर्गियों का आज के तौर पर बहुत ज़्यादा जरूरी हो गया है। ठीक है, तो फ्री रेंज सिस्टम और लो कॉस्ट मटेरियल की अरेंजमेंट, ये दो ही ऐसे रास्ते हैं जो आपको एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बना सकती है desi मुर्गियों के अंडों के बिजनेस में। तो यहां तक के बात क्लियर होगी। अभी हम बात करते हैं हैचरी के बिजनेस की।
देखें, अगर आपको छोटे पैमाने से शुरुआत करनी है या फिर आपके पास पचास सौ मुर्गियां है, आप घरगुती लेवल पे छोटे पैमाने पे अगर कोई फार्म चलाते हो, ऐसे में आप छोटा मोटा incubator लगा के पाँच सौ कैपेसिटी के भीतर का incubator लगवा के काम चालू कर सकते हो। लेकिन अगर आपको लग रहा है आपने यूट्यूब पर के कुछ वीडियोस देखे और डायरेक्टली अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट होने की वजह से अगर आप सोच रहे हो कि डायरेक्टली मैं पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार कैपेसिटी से डायरेक्टली शुरुआत करता करूंगा, तो ऐसे में भैया incubator का बिजनेस आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि वीडियोस देखना और उसके बाद जब हम प्रैक्टिकल तौर पर उस चीज़ को करते हैं और उसमें वही रिजल्ट आना, इसमें ज़मीन आसमान का फर्क होता है। जब कभी भी कोई भी incubator वाला अपना incubator बेचता है तो आपको बोलेगा भैया कि हमारे incubator का रिजल्ट नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट आता है, लेकिन एक्चुअल तौर पर जब आप, आप उसमें अंडे सेटल करते हो, लगाते हो, तो उसमें से आपको रिजल्ट पचास परसेंट, साठ परसेंट, पैंसठ परसेंट ही मिलता है। तो ऐसे में अगर आपकी फर्टिलिटी सेवेंटी परसेंट के नीचे में आ रही है, सिक्सटी फाइव परसेंट के नीचे में आ रही है, तो ये लॉस वाला बिजनेस होता है, ठीक है ना। तो इसमें कौन सी कौन सी चीजें मायने रखती है? पहली बात, आपको प्रॉपरली पेरेंट स्टॉक या फिर ब्रीडर स्टॉक का नॉलेज होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। आपको प्रॉपरली कितने दिन कितने दिन पुराने अंडे हम incubator में लगा सकते हैं उसका नॉलेज होना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। आपको कम से कम एक साल का छोटे छोटे जो भी इक्कीस साल का जो इक्कीस दिनों का जो साइकिल होता है इंक्यूबेशन का, कम से कम आपने बीस से लेकर तीस साइकिल इसके पहले कर चुके होने चाहिए, तभी जाकर आप डायरेक्टली बड़े बिजनेस की तरफ हैंडओवर कर सकते हो, ठीक है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि स्टार्टिंग के समय में अगर आपको इंक्यूबेशन का काम चालू करना है तो इंक्यूबेशन की प्रोसेस या फिर इंक्यूबेशन का बिजनेस आपका शुरू हो तो आज से होगा, लेकिन पक्के तौर पर आपका शुरू होगा वो बिजनेस डेढ़ से लेकर दो सालों के बाद, क्योंकि आपको पहले इंक्यूबेशन का काम करने के लिए डेढ़ से लेकर दो साल इसमें मेहनत लेनी पड़ेगी, नॉलेज लेना पड़ेगा। देखिए, जब तक कि अगर आप incubator से चिक्स निकालते हो तो एक अच्छे क्वालिटी का चिक्स अगर आप मार्केट में प्रोवाइड नहीं करा सकते हो तो आप मार्केट में बिल्कुल भी टिक नहीं सकते हो, क्योंकि आज के कस्टमर्स बहुत ज़्यादा समझदार हो गए हैं। ऐसे में अगर उनको एक वीक क्वालिटी का चिक्स जाता है, कमजोर क्वालिटी का चिक्स जाता है, तो ऐसे में वो आपसे चिक्स लेना बंद कर देंगे। तो ऐसे में आपने incubator मशीन के पीछे जितनी भी इन्वेस्टमेंट कर चुके होते हैं, तो ऐसे में आपका नाम खराब होने की वजह से आगे में जाकर आप इसको लंबे समय तक के बिजनेस नहीं कर सकते। वही अगर आपने प्रॉपरली एक्सपीरियंस लेके प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टमेंट लगाने के बाद, डेढ़ दो साल का एक्सपीरियंस लेने के बाद प्रॉपरली अगर एक अच्छा पेरेंट स्टॉक मेंटेन करके अच्छी क्वालिटी के चिक्स मार्केट में उतारे तो गारंटेड एक अच्छा मुनाफा देने वाला यह बिजनेस साबित हो सकता है। साथ ही साथ लंबे समय तक के करने वाला यह बिजनेस होता है, क्योंकि इंक्यूबेशन के बिजनेस में हमारे भारत में बहुत ही कम लोग उतरे हैं। ऐसे में आपको जो अपॉर्चुनिटी होती है प्रॉफिट कमाने की, इस बिजनेस में काफी ज्यादा है, ठीक है। तो I hope दोस्तों आज के वीडियो में आपको पूरी की पूरी जानकारी मिली होगी।
आपको कंफ्यूजन जो भी आपके मन में था कि जो मुझे broiler poultry farming करना चाहिए, desi poultry farming करना चाहिए, लेयर poultry farming करना चाहिए, फिर हैचरी का बिजनेस करना चाहिए। I hope दोस्तों जो भी मैंने आपको जानकारी दी इससे आपको बहुत ही मदद हुई होगी, ठीक है। तो इसी तरह का एक पोल्ट्री का नॉलेज वीडियो लेकर मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम रेगुलर बेसिस पे पोल्ट्री पे ही काम करते हैं और पोल्ट्री के ही वीडियो अपलोड करते हैं, ठीक है। तो चलो दोस्तों मैं मिलता हूं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।